लाक दलदल हो पाओं जमाए रखिये और हाथ खाली ही सही उपर उठाए रखिये और कौन कहता है कि छलनी में पानी रुक नहीं सकता कौन कहता है कि छलनी में पानी रुक नहीं सकता जरा बर्फ बनने तक होसला तो बनाए रखिये जरा बर्फ बनने तक होसला तो बनाए रखिये जैहिंद स्वागत आप सबका आपके अपने YouTube चैलल Fundamental Classes में मैं आपका सुसी ज़र और बेटब आज मैं आप लोगों के ले करके आया हूँ Active and Passive Voice Active and Passive Voice यानि किस तरीके से हम Active Voice से Passive Voice में Change करेंगे मैं आपको बता दूँ कि यह हमारा एक Basic Class है और आज हम आपको टोटल जानकारी यह देंगे कि किस तरीके से हम Active से Passive Voice को Change करते हैं और वो कौन-कौन सी चीजे हैं जो Active से Passive Voice बनाने में बहुत जादा महतपूर हैं और वो कौन-कौन सी ऐसे Tenses हैं जिनको मैं Active से Passive में Change करेंगे तो इस Class को आप सुरूर से लेकर के अंतक जरूर देखें और इसके बाद में Serial Wise हमारी हर एक बीडियो यानि Active and Passive Voice पे हर एक बीडियो बहुत ही गंभीरता से आने बाली है तो आप इसको गंभीरता से पढ़ें गंभीरता से लें क्योंकि आपके एक्जाम बहुत ज़्यादा पास है तो बीटा चलिए हम लोग बात करते हैं किसकी Active and Passive Voice देखो Active and Passive Voice देखो Simple सी बात है Active Voice हो या फिर Passive Voice हो दोनों में जो प्रिधान होता है वो Subject होता है क्या होता है बीटा दोनों में काम करने वाला कौन होता है वो Subject होता है वर्क यानि डूर जो होता है वो कौन होता है Subject होता है चाहिए आपका Active Voice हो चाहिए आपका Passive Voice हो Suppose माल लो एक Simple सी बात मैं आपको बता रहा हूँ Suppose माल लो कि हमारे पास कोई Sentence है कि He writes a letter अगर हम इसको हिंदी में बात करें ये Sentence कहा है में बटा Active Voice में है कहा है में बटा Active Voice में कि He writes a letter इसके अगर हम हिंदी की बात कर तो क्या हो जाएगा कि बहे एक पत्र लिखता है ठीक है बहे एक पत्र लिखता है और इसी को गर हम passive में change करें, किसमें change करेंगे बेटा passive में, इसी गर हम क्या हमें change करेंगे, passive में अगर change करते हैं, तो क्या हो जाएगा बेटा ध्यान देना, कि A letter is written by him, written by him, और इसको कर अब हिंदी में बात करें तो क्या हो जाएगा कि एक पत्र लिखा जाता है किसके द्वारा बेटा? उसके द्वारा ठीकिए बेटा, एक पत्र लिखा जाता है उसके द्वारा तो देखो बेटा, ध्यान दो, मैंने क्या कहा कि चाहें आपका active boys है और चाहें आपका passive boys है दोनों में जो कार करने वाला है वो कौन होता है? सब्जेक्ट होता है देखिए, यहाँ पर बेहे एक पत्र लिखता है यानि सब्जेक्ट क्या है? बेहे है और यहाँ पर भी क्या है? एक पत्र लिखा जाता है उसके द्वारा तो कहने का मतलब है कि इसमें जो कार कर रहा है वो एक ही ब्यक्ति कार कर रहा है समझ में आया न? एक ही ब्यक्ति कार करता है ठीक है? इसमें ही कार कर रहा है और इसमें भी ही कार कर रहा है समझ में आ रहा है? तो यह तो एक basic concept हो गया कि हम किस तरीके से इसको change करेंगे बेटे कुछ चीज़े ऐसी हैं जो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है जब कभी भी हम active से passive में बाक्यों को change करते हैं जब active से passive में sentences को change करते हैं तो बहाँ पर हमेशा ही verb की third form का use होता है तो इस तरीके से अगर हम देखें तो आपको अगर active से passive में बाक्यों को change करना है तो आपको verb यानि verb की third form का प्रियोग आना चाहिए आपको सारी verb की third form आनी चाहिए ठीक है अब हम बात करते हैं कि हम किन किन sentence को active से passive में change करेंगे और फिर हम ये भी जानेंगे कि active boys में ऐसी कौन सी चीज़े होनी चाहिए ठीक है जिससे कि हम passive boys को उसको change करेंगे ठीक है तो समझ लो अगर हम sentence की बात करें बिटा तो sentence में ध्यान देना बिटा देखो आपका present हो गया ठीक है आपका हो गया past और आपका हो गया future ये तो हमारे हो गये tense यानि present tense हो गया past tense हो गया और future tense हो गया आप लोगों को बिलकुल ध्यान देना है बिटा इस table के द्वारा हम दोगों देखेंगे कि हम किन किन tense को हम change करते हैं बहुत अच्छे से ध्यान रखिए गया बिटा एक एक चीज को यहाँ पर clear करती हो चलेंगे और देखो अगर कोई problem हो आप लोगों के लिए तो आप लोगों करना क्या है comment करके हमें बता देना है चीज़िए कि हमारी समझ में ये वाला topic नहीं आया चीज़िए अगर ऐसा होगा चीज़िए नहीं आएगा समझ में तो हम उसको दुबारा से बताएंगे तो ये तो बात होगी हमारी बिटा tense की चीज़िए किस की होगी है continuous थ्यान दिज सेगा है कि चीज़िए के बाद में मैं हमें लेना है परफेक्ट क्या इचको धंट के बाद में मैं हमने लेना ए है परफेक्ट का लियाने नीके अख्यान देना बहुत ठдо अच्छे से कि बेटा प््रिजेंक का इंडेफिनेट होता है तो उसको तो हम हम passive में change करते हैं, present के continuous होता है, तो उसको thorn passive में change करते हैं, और present का perfect है, तो उसको भी हम passive में change करेंगे, ठीक है, past के indefinite को भी करेंगे, past के continuous को भी करेंगे, past के perfect को भी करेंगे, future के definite को करेंगे, future के perfect को करेंगे, और बेटा ध्यान दो, हम perfect continuous किसी का भी होगा हम उसको change नहीं करेंगे और future के continuous को भी हम change नहीं करेंगे तो आप ध्यान दीजिये कि present का indefinite है तो active से passive में हम change कर देंगे present का continuous होगा तो active से passive में हम change कर देंगे present का perfect होगा तो active से passive में हम change करेंगे और perfect continuous को हम change नहीं करेंगे ठीक है यह बात हमारी हो गए कि हम किस किस टेंज को यहाँ पर चेंज करेंगे और किस किस टेंज को हम चेंज नहीं करेंगे है ना इसके सोट लेते रहा करो और कॉपी पेन निकाल करके बैठो ठीक है बहुत ही सिंपल और आसान तरीका मैं बता रहा हूं यकीन मानू इस से सरल तरीका को मैंने सबसे पहले आपको बताया कि हमारे पास क्या है प्रेजेंट इंडेफिनेट है कि यदि प्रेजेंट इंडेफिनेट है तो यहां पर हम बात करते हैं एक्टिव वाइज की और यहां पर हम बात करते हैं बिटा पैसिव वाइज की हम बात करेंगे एक्टिव वाइज की और हम बात करेंगे पैसिव वाइज की समझते रहिएगा ठीक है बिल्कुल बिटा अगर कोई टॉपिक आपकी समझ में ना आए कहीं पर भी कोई दिक्कत है तो बिटा तुरंत कम करना और आपके कमेंट का रिपलाई आपको जरूर मिलेगा ठीक है अब देखो यदि प्रिजेंट इंडेफिनीट का संटेंस है तो एक्टेब वाइज में क्या होगा देखो या तो बेटा वीवन होगा या फिर वीवन में इस या इस होगा ध्यान देना है तो आपका वरप की फर्स्ट फॉम होगी या फिर वरप की फrints्ट फॉम में एस और इस होगा या फिर आपके बेटा क्या होगा? do होगा और आपका होगा बेटा does तो जब ये condition है यानि किसी भी ऐसे बात के हैं जिसमें आप क्या देखो कि verb की first form देखो या फिर verb की first form में as और yes देखो या फिर do देखो या फिर does देखो तो आप समझ जाओ कि वो sentence हमारा present का indefinite है और यदि आपको पैसे में change करना है तो हमें change करना है बेटा हमें ले लेना है was या फिर sorry यहाँ पर हमें क्या लेना बेटा is लेना है आर लेना है और m और यहाँ पर आप ध्यान दीजिए हमेशा ही verb की third form का प्रियोग होगा मैंने आपको बताया कि हमेशा ही verb की third form का प्रयोग हम active to passive में करते हैं ठीक है अब आप समझवाब हम आगे बढ़ते हैं है ना अब हम आगे बढ़ते हैं ठीक है आगे बढ़ेंगे हम लोग और अब देखो हम बात करेंगे present के continuous की देखो present के continuous की अगर हम बात करें हमें वो कौन सी चीज़ें इसमें दी गही होंगे हम कौन सी चीज़ों में उसको change करेंगे तो present continuous की हम बात करें तो बिटा आपको पता होना चाहिए कि present के continuous में age का प्रयोग होता है, r का प्रयोग होता है और m का प्रयोग होता है तो हम passive में अगर change करेंगे तो क्या कर देंगे देखिए, is रहेगा r रहेगा m रहेगा और देखिए, यहाँ पर हमें एक चीज बढ़ानी होती है वो होती है being और verb की third form क्या लेगेगा? being लग जाएगा समझ में आ रहा है न? being लग जाएगा और verb की third form का हमें आपर use करेंगे ठीक है, अब देखो, अब हम next पर चलते हैं बेटा, next हमारा माल लो हमारा कौन सा हो जाएगा present का perfect, देखिए क्या लेगे नाम को? present का perfect ठीक है, present का perfect क्या दी है, तो देखो यहाँ पर क्या होना है? has होना है या फिर क्या होगा बेटा? have होगा और verb की third form दीगी होगी यहाँ पर पहले से, ध्यान देना है बेटा आपको यदि perfect है, यदि perfect है, तो बहाँ पर आपका has हो सकता है, या फिर have हो सकता है, और उन दोनों के साथ में ही verb की third form का प्रयोग होता है तो हम उसको पैसे में change करेंगे तो क्या करदेंगे, देखो has का has been हो जाएगा, या फिर have been हो जाएगा, और यहाँ पर verb की third form का प्रयोग हम करते हैं, बेटा एक चीज़ और ध्यान दो यह हमें सबसे सरल पढ़ जाता है क्यों पढ़ जाता है, क्योंकि यहाँ पर हमें work की third form कहीं से याद नहीं करनी है क्यों, क्योंकि हमें यहाँ पर work की third form पहले से दी गई होती है चीज़ के बेटा, अब देखो इसके बाद में हम बात करेंगे next की और next हमारा क्या आएगा, इससे पहले फोकस देना है, जोगो past indefinite में या तो verb की second form होगी ध्यान देना बेटा, यदि आपका बाद के क्या है, affirmative है, तो आपकी verb की second form होगी या फिर आपका होगा बेटा, यहाँ पर did और इसके साथ में not बगेरा हो सकता है, did plus be one, आ रहा है समझ में इन दोनों ही condition में आपको ध्यान देना है बेटा इन दोनों ही condition में हमें करना क्या है बेटा, was का use करना है, और verb का use करना है, और हमें verb की third form का use करना है, समझते रहना बच्चो, बिल्कुल clearly, चीक है, यह तो बात होगे हमारी past perfect की, indefinite की, अब हम बात करेंगे किसकी बेटा, past continuous की किसकी बात करेंगे बेटा, past continuous की past continuous को हम कैसे पैचानते हैं देखो ध्यान दो बेटा, boss होगा या फिर verb होगा, और plus b1 में ing लगा होगा, या फिर verb की ing form होगी, तो यदि ये चीजे दी गई हैं तो हम बेटा, passive में कैसे change करेंगे, इसको हमें लेना है was है ना, हमें लेना है verb, और plus हमें b, e, i, n, g का प्रयोग करना और यहाँ पर भी verb कौन सी लगेगी बेटा verb की third form लगेगी, ठीक है, समझ लो अभी एक बार में इनको दुबारा से आप लोगो बताऊंगा, ठीक है, बहुत अच्छे से चलिएगा आप लोग, ठीक है बेटा अब देखो वही हमारे present के तीनों हो गए past के दो हो गए अब past का आता है हमारा perfect क्या आता है बेटा, past का perfect आता है अब past के perfect में क्या होगा बेटा, आप ध्यान दीजिए head होगा और we third होगा head होगा और we third होगा, जब कभी भी बाक्यों में head के साथ verb की third form का प्रेयोग होता है बच्चों तो हम passive में उसको change कर देते हैं head, bean और plus verb की third form, देखो head, bean में और verb की third form में, यहाँ पर भी हमें बहुत अच्छे से ये पता हो form का प्रेयोग होता है ठीक है बटा, ध्यान दीजिए अब हमारा बात आती ही किसकी बटा past तो हमारे complete हो गए क्योंकि perfect continuous किसी का बनता नहीं है, हम बात करेंगे future के indefinite की future के indefinite की, अब future का indefinite का अगर sentence किस में होगा active voice में होगा, तो वहाँ होगा बेटा will, या फिर बहाँ होगा बेटा shell फिर आएगा हमारा verb की first form, ठीक है हमेशा ध्यान देना, हमेशा ध्यान हमको यह देना है, कि यदि will होगा तब भी verb की first form आएगी, और shell होगा तब भी verb की first form आएगी अगर यह condition है और इसको हमेशं में change करना है तो हम क्या करेंगे बेटा, आपको ध्यान देना है, will होगा तो will be shell होगा तो shall be, और यहाँ पर भी verb की third form का ही प्रियोग होता है है ना बेटा, यहाँ पर भी किसका प्रियोग होता है verb की third form का प्रियोग होता है अब देखो अब देखो आप लोग समझो आप लोग को समझने क्या है कि इसके बाद में जो हमारे टेंस आएगा वो कौन सा आएगा बिटा पर्फेक्ट आएगा कौन सा पर्फेक्ट आएगा फ्यूचर का पर्फेक्ट आएगा ठीक है क्योंकि कॉंटिन future perfect का अगर है तो हमारा क्या होगा बेटा will, have होगा या फिर shall have होगा और हमें verb की third form का प्रयोग यहां पर पहले से किया हुआ मिलता है अगर ये condition है बच्चो तो हम क्या करेंगे passive में हमारा क्या हो जाएगा ध्यान देना मेरे लाल कि will, have, been, या फिर shall have been, will have been या फिर shall have been का प्रयोग करते हैं और आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि यदि हम active से passive में बाक्यों को change कर रहे हैं तो बहाँ पर हमारी verb की third form का ही प्रयोग होता है अब बेटा मैं आपर एक चीज फिर से बताओं आपको छोटी छोटी चीजों पर हमें बिल्कुल ध्यान रखना है देखो, simple सी बात है कि जब तक हम किसी को पहचानेंगे नहीं तब तक उसको हम change कैसे कर देंगे कि जब तक हम किसी को पहचानेंगे नहीं तो हम उसको change नहीं कर सकते हैं हम किसी को जानने और पहचानने के बाद ही उसे change करेंगे न वो एक simple way में अगर बात करें कि आपका कोई friend है और starting में आप उसको जानते नहीं हो तो आप उसको change नहीं कर पाओ कि कुछ से बात ही नहीं होगी न और इसी प्रकार से आपकी दोस्ती को कुछ जादा समय हो चुका है आप उसको जानने पहचानने लगे हो तो कहीं न कहीं आप उसको change कर सकते हो मेरी बात ध्यान दखना तो ऐसे ही जब तक हम tenses के बारे में नहीं जानेंगे जब तक हम उनके बारे में नहीं पहचानेंगे तब तक उनको हम change नहीं कर पाएंगे आप बिलकुल ध्यान दीजिए ठीक है फिर से एक बार में चीज़ को repeat कर रहा हूँ कि देखिए यदि active voice में present indefinite का sentence है तो verb होगी verb में as और yes होगी या फिर dooders होगा ध्यान देला बच्चो verb होगी first form या फिर verb की first form में as और yes होगा तो हम उसको change करेंगे is rm में जब भी हम passive में बार के को change करेंगे तो हम भाई use करेंगे is rm का और इसके साथ हमारी लगनी है verb की third form ध्यान देना बच्चो ठीक है दूसरी चीज present का continuous का है तो बिटा हमें पहले पहचानना बहुत ज़ देनेंगे कुछ पता है जहां पर आपको इस देखे जहां पर आर देखे और जहां पर एम देखे वह शर्त है कि इनके साथ subject तो अलगी अलग होंगे न और शर्त यह है कि बर्ब की ing form हो यानि वर्ब में form जो लगी हो वह ing form लगी हो तो आप बिल्गुल श्योर हो जाओ कि वो sentence जो है, वो हमारा present के continuous में है, उसको हम change करेंगे काई मीटा, is, r, m, और ing हटा के हम क्या करते हैं, be, ing लगा देते हैं, और verb की third form का प्रियोग भी हमें यहाँ पे करना है, समझते रहेगा, चीके, present perfect की अगर हम बात करें, तो present perfect में has होता है, पहले से लगा हुआ, have होता है, और have के साथ में verb की third form, आप लोग जानते हो, कि present का perfect हो, या फिर past का perfect हो, या फिर future का perfect हो, किसी का भी perfect है, या फिर हम कहे सकते हैं, कहीं पर भी has लगा हो, कहीं पर भी have लगा हो, कहीं पर भी head लगा हो, या फिर bill have लगा हो, शेल हेव लगा हो वज शर्त यह है कि उसके साथ में कुछ और ना लगा हो तो वहां हमेशा बर्ब की third form का प्रयोग करते हैं ध्यान देना धी देखिए यहां पर हैस लगा है है भोल लगा है और बरब की third form लगी है ठीक है ना third form लगी तो हम क्या करेंगे has को has been में या फिर have been में और verb की third form का use यहां पर भी करेंगे मैंने आपको पहले भी बताया है कि यदि आप passive में बाके को change कर रहे हैं यदि sentence को आप passive wise में change कर रहे हैं तो आपकी verb की third form का ही प्रियोग होगा इसलिए आपको third form बहुत अच्छे से तयार कर लेनी है ठीक है बेटा next आजाओ past indefinite past indefinite की अगर हम बात करें बेटा तो इसमें b second होगी यानि b की second form होगी किसमे affirmative sentence यदि होगा है ना यदि negative होगा या interrogative होगा तो इस condition में यदि हमें पैसे में change करना तो भाई हमने देखा कि हमारे पास बर्ब की second form है तो क्या लगा देना है वाज वर और बर्ब की third form यदि आपके sentence में did लगा हुआ है डिट के साथ बर्ब की first form लगी हुए तो आपको काई में change कर देना बाज बर्ब की third form है बच्चा ध्यान देना पास्ट कॉंटिनिवस है मारा पास्ट कॉंटिनिवस है तो क्या होगा वाज होगा वर होगा बीवन प्लस आइंजी होगा है ना बाज के साथ में आइंजी वर के साथ में आइंजी हमें करना क्या है वाज बेंग कर देना है या फिर बर बेंग वाज बेंग या फिर वर बे प्रियोग होता है अब देखो फिर आता है पास्ट परफेक्ट मैंने को नहीं होगा और जब कभी यह कंडिशन देखो आप तो हैट के साथ बिन लगा दो हैट भी लगा दो और बनकी फिर इंडेफिनेट की future indefinite में क्या होगा विल होगा शेल होगा और वीवन होगी ध्यान देना मेरे लाल विल होगा शेल होगा और वीवन होगी तो इस condition में हमें क्या करना विल के साथ में बी का यूज करेंगे शेल के साथ में शेल का बी का यूज करेंगे और यहां पर भी वर्ब कौन से लगेगी third form लगेगी फिर हमारा future perfect आता है will have होगा या फिर shell होगा इनके साथ वर्ब की third form होगी और हमें जदी पैसे में बाक्यों को change करना है तो हम क्या करेंगे will have been या फिर shell have been और वर्ब की third form का प्रियोग करते हैं अब समझो इसके बाद में कुछ sentence हमारे कुछ ऐसी चीज़े होती है जैसे models होती है तो उनको हम कैसे change करेंगे कुछ model work होती है उनको हम कैसे change करेंगे will और shell तो हमने use कर लिए बच्चो will और shell का तो use हमने अच्छे से कर लिया है ध्यान देना अब हम अगर change करेंगे कुछ models होती है model work को हम किस तरीके से change करेंगे ये भी topic आप लो देख लो ठीक है suppose माल लो आपका can है किसमे active wise में can है तो passive wise में आपका हो जाएगा बेटा can be ठीक है यदि आपका may है तो आपका हो जाएगा बेटा may be यदि आपका हो जाएगा बेटा would be ठीक है यदि आपका है should तो आपका हो जाएगा बेटा यहापर should be ये कुछ changes और है active to passive में change करने के लिए समझ में आ रहा है active से passive में change करने के लिए ठीक है तो बस ये हमारा एक basic class हो गया है और इस basic class को आप लोगों को बहुत अच्छे से एक बार revise कर लेना है क्योंकि इसके बाद में हम serial wise एक के बाद एक active to passive की वीडियो ले करके आएंगे ठीक है तो मिलेंगे हम लोग next class में तब तक के लिए जैन जै भारत